नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल में रजनी's किचन। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा कि आज हम बनाएंगे खोई दी पिन्नियाँ। तो सबसे पहले हमने सारा सामान हमने अरेंज करके रख लिया है। जैसे आप देख रहे हैं, किशमिश, बादाम, मगज, बादाम, काजू, आटा, नारियल, खोया, बेसन, ये मगज हमने चार मगज लिए हैं। तो हमने सारा अरेंज करके रख लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि यहाँ पे हमने चीनी ली है, ये 300 ग्राम्स चीनी होगी, जिसको हमने पहले पीस के एक बड़े से बर्तन में, यहाँ पे मैंने परात यूज़ की है, डाल के हमने सबसे पहले इसको रख लेना है। तो सबसे पहले आप ध्यान रखें कि चीनी सबसे पहले नीचे परत लगा लें, जिससे बर्तन ख़राब ना हो। तो अब हमने कढ़ाई लेनी है, उसमें हम घी डालेंगे तीन से चार बड़े चम्मच, कि मतलब आप नियर अराउंड देखिए कि हमने इसे फ्राई करना है, जो भी हमने चीज़ें रखी हुई हैं ड्राई फ्रूट्स वगैरह। तो यहाँ पे हमने 250 ग्राम्स हमने लिए हैं काजू, तो इसको हमने पतला काट के इसको हमने फ्राई करना है। जैसे ही इनका कलर थोड़ा चेंज होना शुरू हो जाएगा, फिर हमने इसे निकाल के हमने बर्तन में रख देना है। तो मैं एक जो हमने परात ली है बड़ी, हम उसी में ही डालते रहेंगे सब कुछ फ्राई करते हुए, क्योंकि लास्ट में हमने सब कुछ मिक्स ही करना है। तो अब हमने यहाँ पे काजू लिए हैं, काजू भी 250 ग्राम है। तो इसको भी हमने तब तक फ्राई करना है जब तक एक थोड़ा सा इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो आप ध्यान रखें कि ये काफ़ी जल्दी फ्राई होते हैं, तो इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फ्राई होते हुए। फिर हमने यहाँ पे लिए हैं 250 ग्राम हमने लिए हैं किशमिश। इसको भी हमने कुछ 10 से 12 सेकंड फ्राई करना है, बस, ज़्यादा नहीं। अगर आप ज़्यादा करेंगे तो ये जल जाएंगे और इनका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फिर हमने यहाँ पे लिए हैं छुआरे, ये हमने लिए हैं 100 ग्राम। आप ड्राई फ्रूट्स ऊपर और नीचे कर सकते हैं, अगर आपको जो चीज़ ज़्यादा पसंद है आप उसे थोड़ा ज़्यादा कर लें। तो यहाँ पे छुआरे भी फ्राई हो चुके हैं। अब हमने ये लिए हैं चार मगज, ये टोटल 250 ग्राम है। आप बाज़ार में जाके अगर आप बोलेंगे चार मगज़ दे दो, वो आपको पूरा एक पैकेट दे देंगे 250 ग्राम का। तो इसको हमने फ्राई करना है जब तक ये क्रैकल होना बंद नहीं हो जाते। जैसे ही ये क्रैकल होना बंद हो जाएंगे, इसका मतलब ये फ्राई हो चुके हैं। तो इनको भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो अब हमने करना है नारियल को। तो नारियल को तब तक फ्राई करें जब तक इसकी एक अच्छी सी एक खुशबू आनी शुरू ना हो जाए। जैसे ही खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, आप इसे परात में या बड़े बर्तन में डाल दें। फिर हमने कढ़ाई में घी डालेंगे और तो ये जो हमने पूरी पिन्नियाँ बनाई है, पूरी घी में ही बनती हैं। तो अब हमने यहाँ पे ली है चार गोंद, ये भी 250 ग्राम है, हमने इसको भी फ्राई करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने गोंद को दो से तीन बार फ्राई किया है मतलब थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी लेके फ्राई की है। तो मैंने यहाँ पे आपको एक ही बार फ्राई करते हुए दिखाया है तो आपने थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करें, क्योंकि इसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है कढ़ाई में आके। तो इकट्ठे आप सारा मत डालना। तो ऐसे ही मैंने सेकंड टाइम फ्राई किया है और थर्ड टाइम मैंने और फ्राई किया था। तो आप इसको चेक करने के लिए आप, जैसे हमको तो देख के पता चल जाता है, पर अगर आपने चेक करना है तो आप एक गोंद लेके आप उसको दबा के देखें, अगर ये एकदम से क्रिस्पी होके टूट जा रहे हैं, इसका मतलब ये फ्राई हो चुके हैं। अब हमने उसी घी में हमने आटा भी भून लेना है। तो आटे को भी मैंने दो बार भुना था अलग अलग करके, जिससे ये अच्छी तरह भुन जाए। तो इसको आप मिक्स करते रहें और जैसे ही आप देख रहे हैं कलर इसका चेंज होता जाएगा, पर आप इसे कंटिन्यूस मिक्स करते रहें साथ ही साथ। तो जैसे अब आप देख रहे हैं कलर एकदम ब्राउन कलर का हो गया है, एक अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो गई है आटे की। तो इसका मतलब आटा परफेक्टली भुन चुका है। तो ऐसे ही हमने सेकंड टाइम आटा और भुना है। तो आटा यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने 500 ग्राम लिया था। तो यहाँ पे हमने बेसन लिया है, ये ऑप्शनल है लेना, बट इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, बाइंडिंग में हेल्प करता है जब हम लड्डू बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच बेसन लिया है, इसको भी हमने घी में भून लेना है। जब तक इसकी भी एक अच्छी सी मीठी सी खुशबू आनी शुरू नहीं हो जाती तब तक हमने इसे भूनना है। तो आप इसे मिक्स करते रहें जिससे ये जल ना जाए नीचे से। जैसे ही अच्छी तरह भुन जाए तो फिर आपने इसे भी परात में डाल देना है। तो अब बारी है खोया भुनने की। तो हम खोए को भी डाल देंगे अब कढ़ाई में ही। इसको आपने मिक्स करते रहना है जिससे जले ना ये भी। तो इसको भी हमने कुछ तीन से चार मिनट के लिए ही भूनना है बस। थोड़ा सा घी डाल के भून ले। एक चम्मच हमने घी डाला है यहाँ पे। भूनने से काफ़ी अच्छी खुशबू आ जाएगी खोए की, इसके मारे हम खोया भी भूनेंगे।
और जैसे ही खोया भुन जाएगा, जो हमने थोड़ा सा फ्राई करके रखा हुआ है उसको हम इसके साथ मिक्स कर देंगे अच्छी तरह। ऐसे ही अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा खोया ड्राई फ्रूट्स के साथ। तो अब हम इसको भी परात में डाल देंगे। अब आपने करछी से आपने इसे मिक्स करना है, क्योंकि इस समय तो आटा, बेसन काफ़ी चीज़ें गर्म हैं, इसके अंदर आप हाथों से मिक्स नहीं कर सकते, पर आप इसे पार्शली इस समय मिक्स कर दें, क्योंकि फिर जो ठंडी घी ठंडा हो जाएगा और फिर अच्छी तरह ये मिक्स हो नहीं पाएगा। तो जैसे ही थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए मटेरियल अच्छा मिक्स करने के बाद, फिर आप इसके लड्डू बना लें, बट ध्यान रखें कि थोड़ा सा गर्म ही हो, फिर आपके इसके लड्डू बन नहीं पाएंगे। तो इसको ऐसे हमने सारे लड्डू बना के रख लेने हैं। तो आप इसी दौरान मीठा भी चेक कर लें, अगर आपको लगता है मीठा थोड़ा कम है तो आप इसमें थोड़ा और डाल दें। तो इसी के साथ हमारी ये खोई दी पिन्नियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। सो थैंक यू फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.